तो दोस्तों आप सभी का फिर से एक बार है स्वागत हमारी यूटूब चैनल पे जिसका नाम है मेडिकल वाला और आज हम आपके लिए जो क्रीम लेके आए है उसके आरे हम पूरी जानकरी जानेंगे इस वीडियो के अंदर देखते ही वो क्रीम का नाम क्या है तो वो है उसे होते है क्या है इसके साइड एफेक्ट होते है और क्या क्या आपको प्रिकॉशन्स लेना ज़रूरी है शुरू करते है इसके कंटेंज से इसके अंदर जो कंटेंज होता है वो है बिटैमितेसल 0.1% weight by weight और इसको जो कंपनी बनाती है उसका नाम है GSK Healthcare तो इसकी जो प् डॉक्टर आपको prescribe करते हैं दूसरा है allergic conditions में तो दूसरा इसका यूद्जो है वो है eczema जैसे कि आप screen के उपर देख सकते हो कि eczema दिखने के लिए कैसा है उससे में doctor आपको ये prescribe करता है इसरा है dermatitis जैसे कि screen के उपर आपको dermatitis देखने के लिए बिल रहा है तो उससे में भ को reduce करने का यह काम करती है जागर आपने यह क्रिम ज्यादा अमोंट में इस्तमाल किया है जैसे कि लॉंग पिरेड के लिए आपने यह क्रिम को इस्तमाल किया है तो आपको यह सब इशूस देखनी की मिलेंगे दुसरा है burning sensation at the site of application अगर जिस जिर आपने लगाया है वहाँ पर आप वो burning sensation के से महसूस होना यह उसका दूसरा side effect है और यह side effect हर किसी में नहीं देखे जाते हैं यह side effect सिर्फ थोड़े बहुत लोगों को ही देखे जाते हैं अगर आपको इसे कुछ side effect दिख रहे तो आप आपकी डॉक्टर की सहला जरूर ले उन्हें यह सब बाते जरूर बाताईए इसके बात जो हम जानने वाले हैं वह है mechanism of action यह क्रिम कैसे काम करती है इसके content कैसे काम करते हैं तो शुरू करते हैं उसके और mechanism of action बेटनोवेट यह एक steroid है यह work करता है जब ब्लॉक करता है एक certain chemical messenger को जो prostaglandin नाम का होता है फिर वह prostaglandin जब बढ़ता है आपके body के अंदर तो वह skin को red करता है जुसरा है swollen करता है सुजाता है यह आपके इची करता है यह सब उ precautions कौन-कौन से लेना ज़रूरी है highly unsafe in pregnancy अगर आप pregnant हो तो आप ये क्रीम इस्तमाल ना करें अगर आपको ये क्रीम इस्तमाल करनी है तो आप आपकी डॉक्टर की सलह ज़रूर ले और अगर कोई mother है जो breastfeeding पर है तो वो भी ये क्रीम का इस्तमाल ना करें आपने डॉक्टर की सलह ज़रूर ले और इसी तरह के information को जानने के लिए हमारे medical वाला चैनल को subscribe करें लाइक करें और आपने दोस्तों के साथ share करना ना भूले क्यों